इस वीडियो में हम बात करेंगे Slag and Flux के बारे में कि ये क्या होता है। देखिए, आपकी कैल्सिनेटेड और जो रोस्टिंग ओर होती हैं, वो जो कि हमारी एक ऑक्साइड और बन जाती हैं, उन ओर्स में अभी भी कुछ ना कुछ इम्प्योरिटीज़ प्रेजेंट होती हैं और वो कैसे इम्प्योरिटीज़ होती हैं, वो होती हैं आपकी नॉन फ्यूजिबल इम्प्योरिटीज़। मतलब ये इम्प्योरिटीज़ इजीली फ्यूज्ड नहीं होती, मतलब लिक्विफाई फॉर्म में नहीं आती हैं। और ये इम्प्योरिटीज़ कौन सी होती हैं, जैसे कि आपका सिलिका हो गया, सिलिकेट्स हो गया, या फिर जो मेटालिक ऑक्साइड्स होते हैं, ये आपके नॉन फ्यूजिबल इम्प्योरिटीज़ होती हैं। इन इम्प्योरिटीज़ को रिमूव करने के लिए हम एक सब्सटेंस ऐड करते हैं और जो सब्सटेंस ऐड किया जाता है उसको क्या बोलते हैं, Flux. अब होता क्या है, अब जैसे कि आपका आपने Flux ऐड किया एक सब्सटेंस, आपके अब इम्प्योरिटीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, इम्प्योरिटीज़ को हम बोलते हैं गैंग्यू। तो जो Flux है वो गैंग्यू जो कि इम्प्योरिटीज़ है, नॉन फ्यूजिबल इम्प्योरिटीज़ है, उनके साथ रिएक्ट करके यहाँ पे कंपाउंड बना लेता है जिसको बोला जाता है Slag. और ये जो Slag कंपाउंड होता है ये आपका मेटल से भी क्या होता है, हल्का होता है। जब ये मेटल, मेटल से हल्का होगा, मेटल की मोल्टन फॉर्म में, तो ये क्या हो जाएगा आपका सबसे ऊपर आ जाएगा, ऊपर फ्लोट करेगा। तो इम्प्योरिटीज़ को हम इजीली रिमूव कर सकते हैं। अब जो आपका Flux है वो दो टाइप का होता है, एक होता है आपका एसिडिक Flux और एक होता है आपका बेसिक Flux. अब बात करें एसिडिक Flux और बेसिक Flux के बारे में, तो एसिडिक Flux में हम बेसिक, अगर इम्प्योरिटी बेसिक है तो आप एसिडिक Flux ऐड करेंगे और अगर इम्प्योरिटी एसिडिक है तो आप बेसिक Flux यूज करेंगे। अब देखिए एसिडिक Flux कौन-कौन से होते हैं। एसिडिक Flux में एक तो आता है आपका सिलिका और जो बोरेक्स है, ये दोनों आपके एसिडिक Flux हैं। बेसिक Flux में बात करें तो जो आपके कार्बोनेट है, कैल्शियम कार्बोनेट हो गया या फिर आपका मैग्नीशियम कार्बोनेट हो गया, ये आपके बेसिक Flux हो गए। अब जो एसिडिक Flux था वो क्या था आपका SiO2। Acidic Flux जिनके लिए मेनली यूज किया जाता है वो होती है आपके मेटालिक ऑक्साइड्स। अब मेटालिक ऑक्साइड में मान लीजिए आपका FeO है, तो जब ये इसके साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ पे क्या बन जाएगा आपका FeSiO3। अभी जो FeSiO3 बना है ये क्या है, Slag, ठीक है। अब सिमिलरली इसी तरीके से जो आपके बेसिक Flux हैं उनमें क्या आते हैं आपके कार्बोनेट्स। तो ये हो गया आपका मैग्नीशियम कार्बोनेट, इसमें ये किसके लिए यूज करता है, एसिडिक इम्प्योरिटीज के लिए। और जो SiO2 है ये क्या है यहाँ पे आपकी एसिडिक इम्प्योरिटीज, तो ये इसके साथ Slag बनाएगा MeSiO3 plus CO2 gas यहाँ से रिलीज हो जाएगी। तो ये होते हैं आपके Flux और Slag.